नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. आज हम बात करेंगे कि इस सप्ताह आपका Gold/Silver, Nifty और Banknifty में क्या स्थिति बन सकती है। एस्ट्रोलॉजी के बेस पे वह जानकारी आपको दूंगी। <clears throat> और जो यह वीडियो है वीकली वीडियो है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मैसेज हैं, कमेंट्स हैं, इसके लिए यह वीकली वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ। लेकिन आपको यह बात जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी जो भी गणनाएँ रहती हैं एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती हैं। जब भी आप मार्केट में काम करें, मार्केट का रुख ज़रूर देखें, अपने स्व विवेक का उपयोग ज़रूर करें। इसके साथ Disclaimer पढ़ना आपको अति अनिवार्य है, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा आप सभी जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ share market के एस्ट्रोलॉजी के प्रेडिक्शन दिए जाते हैं, जिसमें आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। और मार्केट आपका कब अप कब डाउन जा सकता है, यह जो है स्थिति ग्रह स्थिति के अनुसार जानी जा सकती है। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। अब हम देखेंगे कि सोमवार से शुक्रवार तक का मार्केट कैसा रहेगा, यानी कि आपके 15 मई से लेकर के जो है आपका 19 तक का मार्केट, 19 मई तक का मार्केट कैसा रह सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, जो नए लोग हैं वह इस बात को ज़रूर ध्यान में रखें कि सारी गणना एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती हैं। जब भी आप अपना काम करें, स्वविवेक का उपयोग ज़रूर करें और आपको मार्केट में काम करते ज़रूर आना चाहिए। तो अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से ग्रह स्थितियाँ बनी हुई हैं इस सप्ताह। तो यदि हम देखेंगे तो इस सप्ताह जो है सूर्य ग्रह भी अपना राशि परिवर्तन करेंगे, इसका प्रभाव भी हमको मार्केट में ज़रूर देखने को मिलेगा। और इसके साथ ही साथ जो है मंगल भी पुष्य नक्षत्र में जो है प्रवेश करेंगे, इसका प्रभाव भी हमें अलग मार्केट में देखने को मिलेगा। और कुछ ग्रह युतियाँ ऐसी बनेगी जो मार्केट को प्रभावित करेंगी। तो ग्रह स्थिति का क्या प्रभाव पड़ेगा वह मैं आपको आगे बतला रही हूँ। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Nifty, Banknifty में क्या स्थितियाँ बन सकती हैं इस सप्ताह। यदि हम ग्रह गणना देख रहे हैं, क्योंकि यह एक वीकली अनुमान है, गणना है कि ग्रह स्थिति के अनुसार क्या स्थितियां बन सकती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार ही हम आपको जानकारी दे रहे हैं। और जैसा कि Nifty के लिए यदि हम देखते हैं तो bank Nifty के लिए सबसे पहले देखेंगे तो जो आपका मार्केट बंद हुआ था 18,314 पे मार्केट बंद हुआ था इस सप्ताह। और क्या इस सप्ताह में कितना मार्केट अप डाउन जा सकता है, क्या इसके लेवल रह सकते हैं और कितना मार्केट काम कर सकता है, यह स्थिति जो है मैं आप लोगों को एस्ट्रोलॉजी के बेस पर ही जानकारी दे रही हूँ। तो बहुत से लोग इसके लिए पूछते हैं अप साइड कितना जा सकता है, डाउन साइड क्या हो सकता है इस सप्ताह के लिए, इस बात को आप विशेष ध्यान में रखें। तो जी हाँ दोस्तों, यदि हम bank nifty के लिए देखते हैं तो इस सप्ताह यदि हम एक रेंज निश्चित करते हैं तो यदि हम डाउन के लिए रेंज निश्चित करते हैं तो आपके जो डाउन के ट्रेंड रह सकते हैं वह रह सकता है आपका अट्ठारह हज़ार, अठारह हज़ार एक सौ बीस और अठारह हज़ार दो सौ। इन लेवल को जैसे भी मार्केट काम करता है इनको हम डाउन के लिए देख सकते हैं। और इसके साथ अब के लिए जो आपका मार्केट इस सप्ताह काम कर सकता है तो अठारह हज़ार जो है आपका दो सौ पचास, अठारह हज़ार तीन सौ पचास और अठारह हज़ार जो है चार सौ के आसपास या चार सौ बीस के आसपास भी आपका मार्केट जा सकता है। तो यह स्थिति जो मैंने आपको ग्रह स्थिति के अनुसार बताई गई है। अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो है ग्रह स्थितियाँ कहती हैं कि इस सप्ताह में क्या स्थिति बन सकती है। तो यदि हम पंद्रह मई को देखेंगे तो Nifty Banknifty में जो है डाउन ट्रेंड की स्थिति हमको देखने को मिल सकती है। इसके साथ यदि हम सोलह मई की बात करेंगे तो सोलह मई में भी जो है आपके मार्केट में जो है कुछ अप और डाउन साइड दोनों की स्थितियाँ इस दिन भी बनेंगी। बुधवार यानी कि सत्रह मई को जो है कुछ मार्केट अप साइड देखा जा सकता है। इसके साथ जो है आपका अठारह मई यानी गुरुवार के दिन जो है मार्केट में पुनः मिक्स ट्रेंड आपको देखने को मिल सकता है और शुक्रवार के मार्केट में है कुछ डाउन की संभावना जा सकती है। तो यह जानकारी जो दी मैंने आप लोग को एस्ट्रोलॉजी के बेस पे दी गई है। अब हम देखेंगे कि गोल्ड और सिल्वर में क्या स्थितियाँ बन सकती हैं। जैसा कि गो और bank nifty के लिए भी लोगों ने जो है पूछा था, तो bank nifty का मार्केट जो है सैंतालीस तिरालीस हज़ार सात सौ नब्बे पे ये बंद हुआ था। और इसके हिसाब से यदि हम ग्रहों का जो गणना देखते हैं कि मार्केट में कितने जो है पॉइंट काम के योग बन सकते हैं ग्रह स्थिति के अनुसार, क्योंकि हम एक संभावना ही व्यक्त करते हैं कि ग्रह स्थिति के अनुसार आखिर क्या हो सकता है। तो bank nifty के लिए भी हम देख लेते हैं। तो bank nifty में यदि हम देखते हैं तो जो है डाउन साइड के लिए मार्केट जो है आपका बयालीस तिरालीस हज़ार तीन सौ, तिरालीस हज़ार चार सौ जो है आपका पचास और और यदि इससे भी कुछ डाउन बनता है तो आपका जो है तिरालीस हज़ार सौ तक भी मार्केट डाउन के लिए देखा जा सकता है। और अब के लिए यदि हम देखेंगे, क्योंकि जैसी भी ग्रह स्थितियाँ बीच में बनेंगी उसके अनुसार ही मार्केट में जो है पॉइंट्स आते हैं। अब हम देखेंगे कि जैसा कि मैं आप लोगों को टारगेट के लिए बतलाती हूँ, बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं तो वह सभी इस बात को अच्छे से जानते हैं। अब हम देखेंगे कि जो है अप साइड में जो आपका मार्केट जा सकता है तो अप साइड के लिए जो आपका तिरालीस हज़ार पाँच सौ साठ से लेकर के तिरालीस हज़ार जो है छः सौ, सात सौ और इसके बाद यदि कुछ ऐसी स्थितियाँ बनती है तो चौवालीस का आंकड़ा भी मार्केट जो है छू सकता है। लेकिन इसी के बीच में आपके काम के योग जो है इस सप्ताह मतलब जो bank Nifty है कार्य कर सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, इसके बाद अब हम देखेंगे कि Gold/Silver में क्या स्थिति बन सकती है। तो Gold/Silver जैसा कि इस सप्ताह जानकारी दी गई थी, डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि गोल्ड में इस सप्ताह क्या स्थितियाँ बन सकती हैं। पिछले सप्ताह जो हमने देखा कि गोल्ड में लगभग एक हज़ार पॉइंट का जो है हमें डाउन और अप में स्थिति देखने को मिली थी और इस प्रकार से आगे क्या स्थिति बन सकती है। और जो आपका मार्केट बंद हुआ था इकसठ हज़ार अस्सी पे इस बार हाई लगा था, यानी कि शुक्रवार के दिन, और डाउन भी बना था। अब इसके बाद आखिर गोल्ड में क्या स्थिति बन सकती है, तो गोल्ड की यदि हम स्थिति देखते हैं तो कम से कम साठ हज़ार के आसपास गोल्ड जा सकता है। और इसके साथ क्योंकि अप में यदि हम बात करेंगे तो गोल्ड पुनः जो है अपना साठ हज़ार नौ सौ के आसपास भी जा सकता है। और देखें कि क्या योग बन रहे हैं। जैसे मैंने आप लोगों को बतलाया है कि पुनः दो ग्रहों का जो है परिवर्तन होने वाला है और यह भी मार्केट को बहुत अधिक प्रभावित करेंगे। तो जो है आपका यदि इकहत्तर हज़ार तक आपका जो है सिल्वर डाउन जा सकता है। इसके साथ यदि हम अप के लिए गणना देखेंगे तो तिहत्तर हज़ार पाँच सौ से के आसपास पुनः मार्केट आ सकता है। तो इस प्रकार से जो है और यदि मार्केट में कुछ अधिक ग्रहों का प्रभाव जो आ रहा है, पूरा पावरफुल हुआ, तो मार्केट जो है गो सिल्वर आपकी चौहत्तर हज़ार के आसपास भी पुनः देखी जा सकती है। तो इस प्रकार से ग्रह स्थिति के अनुसार यह हमने आपको एक अनुमान बतलाया है। Gold/Silver के लिए क्या स्थिति बन सकती है सोमवार के लिए, तो सोमवार में जो है अप डाउन में कुछ जो है मार्केट अप में देखा जा सकता है। इसके साथ यदि हम 16 मई की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है मार्केट मार्केट में कुछ अप ही रह सकता है। इसके साथ 17 मई का यदि हम मार्केट देखेंगे तो यहाँ पे भी अपसाइड रह सकता है। इसके साथ 18 मई का यदि हम देखेंगे तो यहाँ पर जो है मार्केट में मिक्स ट्रेंड देखा जा सकता है। और 19 की यदि हम बात करते हैं तो जो है कुछ डाउन में अप देखा जा सकता है। तो इस प्रकार ग्रह स्थिति के अनुसार यह एक जो अनुमान निकला था वह मैंने आप लोगों को बतलाया है। लेकिन जब भी आप मार्केट में काम करें अपने स्वविवेक का उपयोग ज़रूर करें। आपको मार्केट का ज्ञान अच्छे से आना चाहिए, तभी आप अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करें, वरना अपना पैसा व्यर्थ में मार्केट में ख़राब ना करें।
जी हाँ दोस्तों, ऐसी बहुत सी कुंडली, बहुत सी पत्रिकाएँ आती हैं जिसमें कि लोग अपना बहुत नुकसान कर बैठते हैं। तो यह बात सभी के लिए है कि मार्केट में धैर्य की ज़रूरत होती है, समझ की ज़रूरत होती है और अचानक में कोई भी निर्णय लेकर काम करने से आप अपना नुकसान कर बैठते हैं। तो इन बातों को ध्यान रखें। जानकारी अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आप हमारे से जुड़ने के लिए हमारा जो नंबर दिया रहता है इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसमें आप वीकली मंथली जो है प्रेडिक्शन जान सकते हैं, कितना मार्केट अप डाउन जा सकता है जान सकते हैं, लेवल जान सकते हैं, क्योंकि हम जो है इंटरडे का लेवल जो है जानकारियाँ और लेवल देते हैं। नमस्कार।